भागलपूर वो नौगचिया का कई इलाका हर वर्स बार की चपेट में आता है और लोग त्राहिमाम हो जाते हैं इस वर्स बार ने अपने जद में NH-80 को भी ले लिया है और इसके स्थिती काफी खतर नाख हो चुकी है यह वही तस्वीर है भागलपूर के सबोर के घोसपूर के शमीप NH-80 का एक हिसा तूटा था उसके बाद इसके मरमती का कारी किया गया और फुर से इसके स्थिती द्वैनिया हो गई प्रशाशन के द्वारा अभी वहनों पर रोक लगा दी गई है जबकि इससे पुर्व इसको सही करा कर और इस पर छोटी वहनों का आवागमन शुरू किया गया था एक वार फुर से पानी का दवाब बढ़ा अलांके दो दिन पुर्व की बात करें तो गंगा का जलस्तर में कमी आई थी लेकिन दो दिन के बाद पुर्व गंगा के जलस्तर में वुर्धी वी और तक्रीबन देर सैंटिमीचर गंगा भी खत्रे के निशान से उपर बह रही है और लागातार जो मीचला इलाका है वो बार की च्यद में आ रहा है आप तमाम तश्वीर देख रहे होंगे कि आपको जिधर भी नजर आ रहा होगा वो सिर्फ पानी ही नजर आ रहा है और पूरा इलाका समुद्र की तरह नजर आता दिख रहा है यह वो तश्वीर है एनच एटी की तमाम अधिकारी यहाँ पर निरिक्चन कर रहे हैं लगातार यहाँ पर जो बचाओ कारी है वो किया जा रहा है आपको बता दें कि यहाँ पर जो छोटी गारिया थी उसका आवागमन शुरू किया गया था लेकिन आपको बता दें कि पुलिस प्रशाशन के टीम को यहाँ पर लगाया गया है और दोनों तरफ से बैरिकेटिं उतना बढ़ गया है कि वह शुगम दास्ता फुरसे कतरनात हो जा रहा है यूम पाईप लगा कर पानी को निकाशी करने का तरीका अपनाया गया था लेकिन पानी का दवाब ऐसा परा कि ह्यूम पाईप तक बहा कर लेकर चली गई और फुरसे एक हिस्सा एनयचेटी का तूट यहां पर पूलिया का निडमान किया रहाता है ताकि जो बाड़ा है पानी का जो दबाब है वो झेल सके इसको लेकर पूलिया का निडमान किया रहाता है और इसके बाद अगर यह पूलिया का निडमान हो जाता है तो यहां पर पानी का दबाब कम होगा और NH80 की जो लाइफ ह वह बढ़ जाएगी एक और देखना होगा है कि जब इस पूलिया का निडवान हो जाता है तो क्या बाढ़ का दंस ये पूलिया जेल पाती है या पिड़ पुना एमेचेटी को अपने जद में लेती है बागलपूर से लोकल 18 के लिए सत्यम कुमार